दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार पंचायती राज विभाग में लेखापाल का जो वैकेंसी निकल के आया है इसके बारे में, और इसका जो आवेदन है वो स्टार्ट हो चुका है 10 मई 2024 से, और इसका जो लास्ट डेट है वो 9 जून 2024 तक। तो आप इसे किस प्रकार से ऑनलाइन करेंगे तो आज के इस वीडियो में आप जान पाएंगे। और आपको जो है इस वीडियो में step by step live form fill up करके आपको बताएंगे। तो इसके लिए जो है सबसे पहले आपको इस पेज पे आ जाना है और इस पेज पे आने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा और आप डायरेक्ट इस पेज पे आ सकेंगे।
तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे आना है, इस पे आपको क्लिक करना है। इस प्रकार से जो है फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। यहाँ आपको ईमेल आईडी टाइप करना है और यहाँ से फिर से आपको जो है ईमेल आईडी कंफर्म करना है और यहाँ आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और यहाँ आपको उसी पासवर्ड को जो है फिर से कंफर्म कर लेना है और यहाँ आपको मोबाइल नंबर टाइप करना है और यहाँ पे फिर मोबाइल नंबर को कंफर्म कर लेना है। तो आपको यहाँ पासवर्ड किस प्रकार से बनाना है वो भी हम आपको बता देते हैं। एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना है, जैसे आप अपना नाम का ही कुछ ले ले, इस प्रकार से एट the rate देंगे वन टू थ्री, ये आपको हम एग्जाम्पल के तौर पे बता दिए। तो पहले हम भर लेते हैं फिर आपको बताते हैं। इसके बाद आप I am a not a robot पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है और आपने जो मोबाइल नंबर दिया है उस पर एक ओटीपी रिसीव हुआ है, उस ओटीपी को यहाँ इंटर करना है और उसके बाद वैलिडेट पर क्लिक करना है। तो आप देख पा रहे हैं कि हमारा जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। इसके बाद आपको स्टार्ट व्यू एप्लीकेशन इस पर आपको जो है क्लिक करना है। तो इस प्रकार से जो है ओपन होके आ जाएगा और आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ आपको जो है इसका चेक बॉक्स पे क्लिक करना है, I confirm that I have read the instruction. इसके बाद यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पोस्ट सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है और इसमें जो है एक ही पोस्ट है। पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है और यहाँ आपको जो है आर यू इंडियन ओरिजिन, क्या आप भारतीय हैं, और उसके बाद दूसरा ऑप्शन है और आपका एज जो है 21 साल से अधिक हो गया है, तो आपको इस दोनों में जो है एस पे टिक कर देना है और सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद आपका जो है फॉर्म ओपन होके आ जाता है। सबसे पहले यहाँ आपको टाइटल सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ आपको first name, middle name, last name type करना है। इसके बाद यहाँ आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ जेंडर सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ मैरिड स्टेटस और इसके बाद यहाँ आधार नंबर। इसके बाद आपको जो है यहाँ अपना कैटेगरी सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको पहले से ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दिखता है और यहाँ एक आपको अल्टरनेट मोबाइल नंबर इंटर करना है। इसके बाद आपको जो पी डब्ल्यू बी डी, ये जो ऑप्शन है पी डब्ल्यू बी डी, ये हैंडीकैप्ड के लिए है। यदि आप हैं तो एस करेंगे, नहीं तो आप नो कर देंगे। इसके बाद are you the son daughter of a freedom fighter, इस पर भी नो कर देंगे। Are you Bihar state domicile, तो फ्रेंड्स यदि आप बिहार के निवासी हैं इस पर आपको एस करना है और यहाँ आपको जो है निवास प्रमाण पत्र को अपलोड करना है, वो भी लेटेस्ट वाला। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है हम अपना निवास प्रमाण पत्र अपलोड कर दिए हैं, जिसे हम डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी बोलते हैं। इसके बाद आपको नीचे आना, यहाँ आपको फादर्स नेम टाइप करना है। फर्स्ट नेम, मिडिल नेम जिस प्रकार से आप है आपका पापा का नाम वो आप यहाँ टाइप कर दें। तो फ्रेंड्स इसके बाद आ जाता है रेफरेंस डिटेल। इस पे जो है रिलेटिव are not consider, इस पे आपको जो है रेफरेंस डिटेल में आपको उस आदमी का नाम डालना है जो आपको जानता हो, बट वो आपका रिलेटिव, चाचा, मामा, भाई ये सब ना हो। और आपको उसका नाम यहाँ टाइप करना है, उसका उसका ईमेल आईडी और यहाँ उसका मोबाइल नंबर। तो आपको जो है दो ठो, इसको बोला जाता है गवाह, भाषा में आप इसको गवाह बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमने जो है रेफरेंस डिटेल डाल दिया है, not a relative. इसके बाद यहाँ आपको जो है परमानेंट एड्रेस टाइप करना है। इसके बाद यहाँ आपका जो है कंट्री ऑटोमेटिक सेट रहेगा और यहाँ आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद यहाँ डिस्ट्रिक्ट और यहाँ आपका पिन कोड और यहाँ सिटी या विलेज। परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस यदि आपका सेम है आप इस पर टिक करेंगे और इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ जो है आपको एजुकेशन डिटेल डालना है। यहाँ जो है डिग्री या एजुकेशन ऑटोमेटिक सेलेक्ट ही रहेगा और यदि आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिए हैं तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स पहले हम ग्रेजुएशन का डाल देते हैं। इसके बाद यहाँ पे जब पोस्ट ग्रेजुएशन एम कॉम हो गया, उसके बाद यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम टाइप करना है। इसके बाद यहाँ जो है पासिंग डेट टाइप करना है। इसके बाद have a complete your C A internship yes या नो, तो इस पर हम नो कर देंगे। और यहाँ जो है ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट और यहाँ पोस्ट ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। तो फ्रेंड्स हमने मार्कशीट को स्कैन कर लिया है, तो आप देख पा रहे हैं हमारा जो है ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट अपलोड हो गया है और यहाँ पे हम पोस्ट ग्रेजुएशन का जो है अपलोड करेंगे, तो वो भी अपलोड कर दिए और इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। एजुकेशन डिटेल डालने के बाद आपको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड में आ जाता है। इस पे जो है आपका यहाँ रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटो 40 के बी से 100 के बी तक और सिग्नेचर 20 के बी से 50 के बी तक ये चाहिए। और नीचे एज प्रूफ के लिए जो सब आप डॉक्यूमेंट है देख लीजिए।
PAN card, birth certificate, driving licence, Indian passport, marksheet. इसके बाद आईडी प्रूफ के लिए Aadhaar card, voter card, Indian passport, PAN card. तो फ्रेंड्स यहाँ जो है फोटो अपलोड कर देना है और इसके बाद यहाँ पे आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। एज प्रूफ में जो है आपको यहाँ पैन कार्ड दे देना है और यहाँ आपको पैन नंबर टाइप करना है। यहाँ जो है आपको यहाँ जो है आपको पैन कार्ड अपलोड कर देना है। एज प्रूफ के बाद आपको यहाँ आईडी प्रूफ का ऑप्शन मिलता है। यहाँ आपको जो है आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ आपको आधार नंबर टाइप करना है और यहाँ आपको आधार कार्ड अपलोड करना है, वो भी जेपीजी में। और यहाँ जो पैन कार्ड भी जो अपलोड किया है वो भी जेपीजी में अपलोड किए हैं। और इसके बाद यहाँ पे आपको जो है ईबीसी सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है। ईबीसी मतलब कास्ट सर्टिफिकेट। और आपको नीचे आना है, सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है और यहाँ जो है अब आपको टेस्ट सिटी सेलेक्ट करना है कि आप एग्ज़ाम देने के लिए कहाँ जा पाएंगे। और यहाँ आपको जो है टेस्ट सिटी सेलेक्ट कर लेना है, एक ही ऑप्शन है। और इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। और इसके बाद जो है तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि एक ही स्टेप अभी पेंडिंग है। और इसके बाद आपको यहाँ सब चीज़ एक बार मिला लेना है। सब चीज़ मिला लेने के बाद और यहाँ आपको इस चेक बॉक्स पे क्लिक करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। आपको फिर से एक बार सोच लेना है, यदि आपका कुछ मिस्टेक है तो आप अभी भी कैंसिल करके उसको ठीक कर सकते हैं। और इसके बाद इस पर आपको कंफर्म कर देना है। इसके बाद जो है अब आप पेमेंट ऑप्शन पे आ जाता है। तो इसके लिए अब आप हम पेमेंट कर देते हैं। मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे और इसके बाद हम साधारण होता है हमारा यूपीआई, इस पर हम यूपीआई पे क्लिक करेंगे और यहाँ हम यूपीआई क्यूआर पे टिक करेंगे और यहाँ पे नाउ पर। तो हमारा जो मोबाइल से है पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। हमारा जो है पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। और यहाँ से हम डाउनलोड एप्लीकेशन पे क्लिक करके एप्लीकेशन को हम डाउनलोड करके रख लेंगे और ये हम कस्टमर को दे देंगे जिसका है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में और नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।